हे गाइस, देखो जिस तरीके से Suzlon भागता हुआ नजर आ रहा है, कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि वापस ये जो है प्राइस रिवर्सल करके क्या फोर हंड्रेड रुपीज़ पे जा सकता है। जिस तरीके से ये भाग रहा है, आज के रेट में भी ये बीस परसेंट भागा। हाँ, लास्ट वर्किंग डे में भी ये भागा था और पिछले पाँच दिनों में वापस ये स्टॉक जो है थर्टी फाइव परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे दिया। तो कुछ लोगों की उम्मीद होती है कि भाई ये जो स्टॉक है फोर हंड्रेड रुपीज़ से गिर के नीचे आया है, तो क्या उम्मीद कर सकते हैं कि वापस कम से कम फोर हंड्रेड रुपीज़ जा सके? चलो कोई दिक्कत नहीं, फोर हंड्रेड से थोड़ा बहुत नीचे भी ऐसा हो सकता है क्या जिस तरीके से, क्योंकि बीच बीच में ये स्टॉक जो है बीस बीस परसेंट के हिसाब से दौड़ना स्टार्ट कर देता। पहले तो मैं आपको रीज़न बता देना चाहता हूँ क्यों ये स्टॉक दौड़ रहा है। देखो मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको रीज़न पता है ना तो ठीक है, अगर आपको रीज़न नहीं पता है तो हो सकता है कि आने वाले दिनों में आप फंस जाओ या फिर आप हाई पे खरीद लो, फिर स्टॉक नीचे गिरना स्टार्ट हो जाए। तो देखो राइट इशू आया था कंपनी का, वो हो गया। कंपनी को कल के डेट में जो छः सात परसेंट तेज़ी देखने को मिली है, जो ये अदानी ग्रीन के तरफ से जो ऑर्डर मिला है ना, इसके वजह से जो इसको ऑर्डर मिला है कंपनी को, ऐसा नहीं कि पहले पहली बार ऑर्डर मिला कंपनी को, अच्छा खासा पहले भी ऑर्डर मिल चुका, लेकिन इस बार जो है अदानी ग्रीन की तरफ से मिला, ठीक है। ऑन ए न्यू ऑर्डर आपको बताया जा रहा है to develop a 43.3 megawatt wind, यहाँ पर आपको बताया जा रहा है power project from Adani green energy के लिए। तो ये जो है ना कि हमारे इंडिया का सबसे बड़ा कंपनी है। अभी सपोज मान लेते हैं कि किसी छोटी कंपनी को अगर रिलायंस की तरफ से ऑर्डर मिल जाए तो तब तो मज़े हो जाते हैं भाई उसको, क्योंकि रिलायंस मतलब समझ रहे हो ना, एच एफ सी एल एक कंपनी है जो 40% अपना पैसा केवल रिलायंस की वजह से ही कमाती थी, 40 टू 60% पैसा, क्योंकि रिलायंस कहाँ 20 लाख करोड़ की कंपनी है और वो भाई कहाँ 2-4 हज़ार करोड़ की कंपनी है। तो रिलायंस अगर छोटा भी ऑर्डर दे देगा तो कंपनी के लिए बड़ा होता है। उसी तरीके से ये जो अदानी ग्रीन आपको दिख रहा है, हाँ ये है 4 लाख करोड़ का Market कैप, 3 लाख करोड़ का Market कैप, लेकिन ये इंक्लूड किया जाता है 20 लाख करोड़ का Market कैप ही इसको इंक्लूड किया जाता है, क्योंकि अदानी ग्रुप में आता है ये कंपनी, इस वजह से। तो पहली चीज़ बहुत बड़े ग्रुप से इस कंपनी को जो है ऑर्डर मिला है। Suzlon जो है सारा काम करती है, इंस्टॉल करती है, सप्लाई करती है और सारा काम ये जो है खुद ही करके देती है कंपनी। और इसके बाद क्या होता है, देखो ये बहुत बड़ी चीज़ होती है, मतलब एक जो है विंड पावर लगाने में कम से कम वन सी आर तक का खर्चा आ जाता है, ये बहुत बड़ा अमाउंट है। कभी-कभी तो टू सी आर भी पहुंच जाते हैं, मतलब जगह भी देखे जाते हैं, अगर जगह अच्छे नहीं है तो भाई वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इंस्टॉलेशन करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि इतने बड़े-बड़े होते हैं, वो सबसे ज़्यादा रिस्की काम भी होता है। और जून क्वार्टर में इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी करके दिखाया था, वो आपको बताया जा रहा है, देख लीजिए काफ़ी अच्छा परफॉर्म करके बताया गया था। ध्यान से समझिएगा यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ध्यान से समझिएगा। इस छोटी सी कंपनी को अदानी ग्रुप ने दिया बड़ा ऑर्डर, खबर आते ही शेयर बन गया रॉकेट। बात समझने की कोशिश कीजिए, अदानी ने अपने हिसाब से छोटा ऑर्डर ही दिया, लेकिन ये कंपनी के लिए बहुत है। सपोज मान लेते हैं कि अगर मान लेते हैं कि कोई बहुत, अगर मान लेते हैं कोई ऐसे गांव में कोई कंपनी है, छोटी सी कंपनी है, कोई गांव में है जो तीन चार लोग मिलके कमा चलाते हैं उस दुकान को, या आप बोल सकते हैं कोई छोटी सी कोई भी एक छोटा काम है। अगर मुकेश अंबानी की तरफ से वहाँ पर ऑर्डर दिया जाता है तो मुकेश अंबानी क्या उसको दस बीस लाख रुपए का नहीं देंगे, वो तो करोड़ों का ऑर्डर देंगे, सौ, दो सौ या पाँच सौ करोड़ का। तो सोचिए वो उसको कितना बड़ा मतलब इतना पूरी ज़िंदगी में नहीं कमाया होगा, उसको यहाँ पर इतना बड़ा ऑर्डर मिल जाएगा, है कि नहीं है। तो इस वजह से क्या होता है कि भाई सडन कोई बड़े ग्रुप की तरफ से अगर ऑर्डर मिल जाता है ना तो स्टॉक में मतलब समझो कि एक रॉकेट ही देखने को मिल जाता है, रॉकेट की तरह भागता है स्टॉक। उसके बाद वो तो बहुत बड़ी अच्छी खबर हो गई। और जो राइट इशू था ना, राइट इशू, अब यहाँ जो कंपनी पैसा रेज कर रही थी तो कंपनी का जैसा प्लान था, मतलब हाँ हमने भाई ऐसा प्लान कर रखा है, हमारे पास ऐसा होगा, तो कंपनी का जैसा प्लान था अगर वो एग्जीक्यूट होता हुआ नज़र आ रहा है, मतलब जो प्लान है वो एज पर प्लान सब कुछ चलता आगे नज़र आ रहा है, तो भाई कंपनी को और ज़्यादा बेनिफिट नज़र आएगा। अगर कंपनी के प्लान के हिसाब से अगर कुछ अलग होता है, मतलब उनके प्लान के हिसाब से कुछ अपोजिट होता है, तो भाई उनको नुकसान देखने को मिलता है। कंपनी ने साफ साफ बोल रखा है कि देखो भाई हम जो पैसा रेज कर रहे हैं इससे हम कंपनी को फ्री, मतलब क्या करेंगे, डेट फ्री करने की कोशिश करेंगे और आने वाले तीन सालों या चार सालों में मतलब कंपनी को धीरे धीरे पूरी तरीके से डेट फ्री करने की कोशिश करेंगे, टाइम लगेगा, ठीक है, और उस पैसे से कंपनी का नेट प्रॉफिट बढ़ाएंगे। तो ये कंपनी का मानना है। और जितने लोगों को मतलब फ्रेश शेयर वगैरह खरीदना है तो आप राइट इशू कर सकते हो, जहाँ पर आप लोगों को बोला जा सकता है कि आप लोगों को मार्जिन अच्छा मिल जाएगा, वहाँ पर बेनिफिट ज़्यादा मिल जाएगा, जो कि पाँच रुपये के वैल्यू से बताया गया है। बारह सौ करोड़ पैसा रेज करेगी, two forty crore partly paid up to equity share आपको बताया जा रहा है। तो इसके, इसी के कारण जो है स्टॉक में आपको तेज़ी देखने को मिल रही है, ठीक है। कंपनी के अब क्या है कि मैनेजमेंट भी चेंज हो जाएंगे, आप लोगों को बताया है कि मतलब जो है आ, बहुत मतलब ये जो हमारे लिए मतलब सैड न्यूज़ हो जाएगी, क्योंकि भाई हार्ट अटैक की वजह से कंपनी के जो, आ, जो हेड मैनेजमेंट था वो अब नहीं रहे हमारे बीच। लेकिन फिर भी कंपनीज गोइंग कंसर्न होता है, पर्सन में कम पर्सन में गो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इंसान आते रहते हैं जाते रहते हैं, लेकिन कंपनी जो है चलता रहता है। तो इस वजह से कंपनी को अब संभालने वाले दूसरे लोग, दूसरा मैनेजमेंट आ जाएगा। तो एक चीज़ मैं आपको पहले भी बोलता था, अभी भी मैं आपको बोलूँगा कि कि कंपनी में आप कोई बहुत बड़ा प्रॉफिट उम्मीद नहीं कर सकते। तो देखिए ये एक टेम्पररी बेनिफिट आपको देखने को मिला। कंपनी मतलब जो है धीरे धीरे मतलब मैं आपको बता दूं कि एक नॉर्मल रिटर्न आपको निकाल के दे सकता है, नॉर्मल रिटर्न, कोई बहुत बड़ा मतलब अगर आप सोच रहे हो कि वापस ये स्टॉक चार सौ रुपये में चला जाएगा या दो सौ रुपये में चला जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, कुछ भी नहीं होने वाला। और जो, जो आपको आज के रेट में बीस परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है, और इसकी वजह से अगर आप खुश हो तो मैं आपको बता दूं पिछले एक साल का डेटा आप देख लीजिएगा, कई बार बीस बीस परसेंट तक का ये सर्किट मार चुका है, देख लीजिए। फिर वापस ही आ जाता है और फिर बीस परसेंट भागता है, फिर वापस आ जाता है, फिर भागता है, देखिए यहाँ पर भागा, फिर वापस आ गया, फिर देखिए यहाँ पर भी बीस परसेंट का सर्किट देखने को मिला और फिर नीचे आ गया, फिर देखो इतना है कि नहीं। पिछले एक साल से कंपनी अपने एक लेवल में ही काम कर रही है। पिछले पाँच सालों का भी डेटा देखोगे तो कई बार सर्किट मारी है कंपनी, देख लीजिए धीरे धीरे। तो हाँ नीचे से स्टॉक में थोड़ी बहुत अभी तेज़ी देखने को मिला। तो ये मैं आपको बोलूँगा कि आप एक नॉर्मल रिटर्न उम्मीद कर सकते हो, कोई बहुत बड़ा रिटर्न उम्मीद नहीं कर सकते कि वापस ये स्टॉक जो है पचास रुपये, सौ रुपये, दो सौ रुपये चला जाएगा, ऐसा नहीं है। या तो फिर ये भी बोल सकते हैं किसी बड़े प्लेयर ने माल खरीदने का कोशिश किया है। करोड़ शेयर जो है यहाँ पर ट्रेड होते हुए नजर आए हैं, ट्वेंटी सिक्स परसेंट तक का यहाँ पर जो है डिलीवरी उठाया गया, ठीक है। तो बाकी मर्ज़ी आपकी है, मैं आपको बोलूँगा कि आपको ये स्टॉक पसंद है तो आप खरीद सकते हैं। हालांकि मेरे हिसाब से मुझे ये स्टॉक पसंद नहीं है, भले ये ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट का जो सर्किट है वो पचास दिन तक भी चले, फिर भी मुझे ये स्टॉक पसंद नहीं है।
भगवान की दया से मैं उम्मीद करता हूँ कि मतलब ये पचास दिनों तक ट्वेंटी परसेंट के सर्किट से चलता हुआ नजर आए, लेकिन फिर भी मैं ये स्टॉक को ना मैं ख़रीदूँगा और ना ही मतलब जो मेरे करीबी लोग हैं मैं उनको ख़रीदने के लिए बोलूँगा। और बाकी मर्ज़ी आपकी है। देखो भाई, जिनको जो चीज़ ज़रूरी नहीं है कि मैं नहीं, मुझे पसंद नहीं है तो कंपनी बेकार है, ये भी हो सकता है कि मैं बेकार हूँ, ये भी हो सकता है मैं जो बोल रहा हूँ वो गलत है, ये भी हो सकता है कि मेरा डिसीजन गलत है, कुछ भी हो सकता है। बाकी मैं आपको बोलूँगा कि कंपनी का एक बार वैल्यूएशन देख लीजिएगा ज़रूर से, और कंपनी का फेयर वैल्यू क्या है, इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है, और कंपनी कितना ज़्यादा प्रीमियम पे चल रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि भाई ऊपर में लोग, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि मतलब खबरों के दम पे स्टॉक जब ऊपर जाता है तो लोग मतलब क्या करते हैं, वॉल्यूम के कारण स्टॉक को ऊपर लेके जाते हैं और फिर ऊपर में माल बेच देते हैं और फिर स्टॉक नीचे आना स्टार्ट हो जाता है, तो रिटेल निवेशक फंस जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखते हुए स्टॉक को खरीदेगा, कंपनी का पूरा वैल्यूएशन पता कर लीजिएगा। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।